दोस्तों, ये कहानी आज से लगभग दस साल पुरानी है। हमारे गांव में एक वैद्य जी आकर इलाज किया करते थे। वैद्य जी दूसरे गांव में रहते थे और महीने में कभी कदार इस गांव में आकर लोगों का इलाज कर दिया करते थे। एक दो दिन ही रुकते थे, बहुत सस्ते में इलाज किया करते थे। हॉस्पिटल बहुत दूर होने के कारण लोग वैद्य जी से ही अपना इलाज करा लिया करते थे। वैद्य जी एक छोटी सी जगह पर रात भर रुकते थे, फिर सुबह अपने गांव चले जाते थे। एक दिन वैद्य जी रात में आराम फरमा रहे थे, सो रहे थे। तभी दरवाजे पर किसी की दस्तक हुई, आवाज हुई। वैद्य जी ने दरवाजा खोला, सोचे शायद कोई मरीज हो। वैद्य जी ने दरवाजा खोला तो सामने एक औरत एक छोटे से बच्चे को अपने गोद में लेकर खड़ी थी। वैद्य जी ने उससे पूछा, क्या तकलीफ है तुम्हें? उस औरत ने कहा, वैद्य जी देखिए ना, मेरा बच्चा बहुत बीमार है, इसका आप इलाज कर दीजिए। वैद्य जी ने कहा, ठीक है, तुम इसे बेड पर सुला दो, मैं अंदर से सामान लेकर आता हूं। वैद्य जी एक छोटे से कैबिन में अपना सामान लेने चले गए। औरत ने उस बच्चे को उस बेड पर सुला दिया। वैद्य जी सामान लेकर आए। औरत दरवाजे के पास खड़ी थी और रो रही थी। वैद्य जी चुपचाप अपने काम में लग गए। वैद्य जी ने जैसे ही बच्चे की नब्ज पकड़ी, वैद्य जी चौंक गए, क्योंकि बच्चा तो मर चुका था। वैद्य जी ने अब सोचा कि कैसे उस औरत को मैं बताऊं कि तुम्हारा बच्चा मर चुका है। फिर भी हिम्मत करके वैद्य जी ने पीछे पलटकर उस औरत से कहना चाहा कि तुम्हारा बच्चा मर चुका है। वैद्य जी ने देखा वो औरत वहां नहीं थी दरवाजे के पास। वैद्य जी ने सोचा शायद औरत घर के बाहर खड़ी हो कहीं पर, इसीलिए वैद्य जी दरवाजे के बाहर चले आए। देखा दूर दूर तक वहां कोई नहीं था, सुन्न एकदम अंधेरा। वैद्य जी घबरा गए। फिर भी वैद्य जी थोड़ा आगे तक आए, शायद औरत कहीं आजू बाजू अगल बगल में गई हो, पर वहां औरत नहीं थी। वैद्य जी वापस आए उस बच्चे के पास, तो वह बच्चा भी बेड पर नहीं था। अब वैद्य जी के तो पसीने छूट गए। वैद्य जी तो चिंता में कि क्या करूं, ये क्या हो रहा है मेरे साथ। जीवन में पहली बार ऐसी घटना वैद्य जी के साथ घटी। वैद्य जी के भी पसीने छूट गए थे। जैसे तैसे सुबह हुई, वैद्य जी गांव वालों को बुलाया और गांव वालों को सारी बात, सारी घटनाएं कह सुनाई कि मेरे साथ रात में ऐसी ऐसी विचित्र घटनाएं घटी है। एक औरत अपने बच्चे को लेकर आती है जिसका बच्चा मर चुका होता है। जब मैं उस औरत के पास गया तो वो औरत भी नहीं थी और वो बच्चे के पास जब मैं गया तो बच्चा भी नहीं था। सारी घटना जब गांव वालों को सुनाए तो गांव वालों ने कहा कि वैद्य जी, एक औरत हमारे गांव में आज से तकरीबन तीन चार महीने पहले फांसी लगाकर मर चुकी है। उसने अपने बच्चे को जहर देकर मार डाला। पता नहीं उसके पति के साथ ऐसी कौन सी वाद विवाद हो चुकी थी जिसके कारण ऐसी घटना घट गई थी, जिसके कारण दोनों ने आत्महत्या कर ली। तब से वो औरत यहाँ भटकती है, उसकी आत्मा कभी कभी किसी किसी को दिख जाया करती है।
तो ऐसी हो सकती है कि ऐसी घटना आपके साथ घटी हो, तो चिंता करने की बात नहीं है, वह औरत आपको कुछ नहीं करेगी। पर वैद्य जी वहां से गए तो दोबारा उस गांव में आने का नाम नहीं लेते हैं। अब गांव वाले को दूर वैद्य जी के पास जाना पड़ता है। वैद्य जी लौट कर गांव नहीं आते हैं, क्योंकि ऐसी घटना दोस्तों आपके साथ घटती है तो भी आप वापस उस जगह पर नहीं जाना चाहेंगे जहां पर ऐसी घटना, ऐसी रूहों की घटना, भूतों की घटना, आत्माओं की घटना घट जाती है। दोस्तों कहानी कैसी लगी, वीडियो कैसी लगी, आप जरूर एक बार कमेंट करके कहिएगा, बताइएगा। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मैं आपके लिए हर दिन एक नई कहानी लाता हूं, एक हर, हर दिन एक नई और सही कहानी, फ्रेश कहानी बनाता हूं। तब तक मेरे चैनल को आप आज्ञा दें। धन्यवाद।